हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग विश्व का भूगोल के अंतर्गत आर्द्रता के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए इसके नोट्स को पढ़ते हैं। वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को आर्द्रता की संज्ञा दी जाती है, अर्थात वायुमंडल में जो जलवाष्प उपस्थित होता है उसे ही हम लोग आर्द्रता अर्थात ह्यूमिडिटी कहते हैं। यह आर्द्रता पृथ्वी से वाष्पीकरण के विभिन्न रूपों से वायुमंडल में पहुंचती है। यह आर्द्रता पृथ्वी से किस प्रकार वायुमंडल तक पहुंचती, तो वाष्पीकरण के विभिन्न रूपों के माध्यम से। आगे है, जल को वाष्प या फिर गैस में परिवर्तित होने के लिए ऊष्मा के रूप में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिसे हम लोग आर्द्र ऊष्मा कहते हैं। तो याद रखेंगे, जल को वाष्प में या फिर गैस में परिवर्तित होने के लिए हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जो कि ऊष्मा के रूप में मौजूद होती है, जिसे हम लोग आर्द्र ऊष्मा के नाम से जानते हैं। आगे है, ग्रीष्म काल में अर्थात गर्मी के दिनों में इसकी मात्रा अधिक होती है। किसकी? तो जल वाष्प की, जिसके फलस्वरूप मौसम उमस भरा रहता है। आर्द्रता का मापन वायु के प्रति घन फुट आयतन ग्रेन या फिर प्रति घन सेंटीमीटर प्रति ग्राम में किया जाता है। तो याद रखेंगे कि आर्द्रता का मापन किसमें किया जाता, तो वायु के प्रति घन फुट आयतन ग्रेन में या फिर प्रति घन सेंटीमीटर प्रति ग्राम में। आगे है, किसी निश्चित ताप पर वायु में निश्चित आयतन पर अधिकतम नमी धारण करने की क्षमता को आर्द्र सामर्थ्य कहते हैं। आर्द्र सामर्थ्य किसे कहते हैं? तो किसी निश्चित ताप या फिर निश्चित आयतन पर अधिकतम नमी धारण करने की क्षमता को वायु की आर्द्रता सॉरी आर्द्रता सामर्थ्य कहते हैं। आगे है, वायु का तापमान जितना अधिक होगा नमी धारण करने की क्षमता उतनी ही अधिक होगी। तो इसे भी आप लोग याद रखेंगे कि वायु का तापमान जितना ज़्यादा होगा उसमें नमी को ग्रहण करने की अर्थात धारण करने की क्षमता उतनी ही अधिक होगी। आगे है वही नमी की मात्रा बढ़ते अक्षांशों के अनुसार घटती जाती है, अर्थात जिस प्रकार सॉरी जैसे जैसे अक्षांश बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे वहाँ नमी की मात्रा घटती जाएगी, अर्थात उष्णतर कटिबंध में नमी का प्रतिशत दो दशमलव छः, वहीं मध्य अक्षांश में अर्थात 50 डिग्री पर नमी का प्रतिशत जीरो दशमलव नौ प्रतिशत तथा 70 अक्षांश से ऊपर नमी का प्रतिशत जीरो दशमलव दो ही रहता है। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि जैसे जैसे अक्षांश बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे वहाँ नमी की प्रतिशतता घटती जा रही है। अब आगे है, धरातल से केवल पाँच किलोमीटर की ऊंचाई तक ही वायुमंडल में समस्त नमी का नब्बे प्रतिशत सिंचित रहता है। तो यह प्रश्न भी काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है कि धरातल से लगभग कितने किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडल में समस्त नमी का नब्बे प्रतिशत सिंचित रहता, तो केवल पाँच किलोमीटर की ऊंचाई तक। आगे है, वायु के निश्चित आयतन पर उसमें उपस्थित कुल नमी की मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहते हैं। निरपेक्ष आर्द्रता किसे कहते हैं? तो वायु के निश्चित आयतन पर उसमें उपस्थित अर्थात उसमें मौजूद कुल नमी की मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहते हैं। यह आर्द्रता वायु के निश्चित आयतन पर जलवाष्प के भार को प्रदर्शित करता है। कौन? तो निरपेक्ष आर्द्रता। इसे प्रति घन फुट पर ग्रेन में या फिर प्रति घन सेंटीमीटर पर ग्राम में प्रदर्शित किया जाता है, जिसे आप लोगों ने ऊपर पढ़ा है। आगे है, किसी निश्चित तापमान पर निश्चित आयतन वाली हवा की आर्द्रता सामर्थ्य अर्थात अधिकतम नमी धारण करने की क्षमता तथा उसकी निरपेक्ष आर्द्रता अर्थात मौजूद आर्द्रता की वास्तविक मात्रा के अनुपात को सापेक्षिक आर्द्रता किसे सॉरी सापेक्षिक आर्द्रता कहते हैं। तो याद रखेंगे कि सापेक्षिक आर्द्रता किसे कहते हैं, तो आर्द्रता सामर्थ्य बटा निरपेक्ष आर्द्रता अर्थात आर्द्रता सामर्थ्य और निरपेक्ष आर्द्रता के अनुपात को ही सापेक्ष सॉरी सापेक्षिक आर्द्रता कहते हैं। आगे है, एक किलोग्राम आर्द्र वायु में मौजूद ग्राम इकाई में वाष्प सॉरी जल वाष्प के सकल द्रव्यमान को विशिष्ट आर्द्रता कहते हैं। तो याद रखेंगे, विशिष्ट आर्द्रता किसे कहते हैं? एक किलोग्राम आर्द्र वायु में मौजूद ग्राम इकाई में जलवाष्प के सकल द्रव्यमान को विशिष्ट आर्द्रता कहते हैं। इसी प्रकार विशिष्ट आर्द्रता निश्चित आयतन वाली आर्द्र हवा में वर्तमान वास्तविक नमी की मात्रा को दर्शाती है। अब आइए चलते इसके प्रश्न कोश को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, कथन ए, वायुमंडल में नमी की मात्रा अक्षांश से संबंध है। वही कारण आर है, नमी को जलवाष्प के रूप में रखने की क्षमता तापमान से संबंध है। नीचे दी गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करें। तो इसका सही उत्तर है ए, अर्थात कथन ए कारण आर दोनों ही सही है और कारण आर जो है कथन ए की सही स्पष्टीकरण है। अब आइए चलते इसके विस्तार को पढ़ते हैं। वायुमंडल में नमी की मात्रा संबंध मुक्ता तापक्रम से ही होता है, अतः इसी कारण यह सही है। नमी की मात्रा बढ़ते अक्षांश के अनुसार घटती जाती है, अर्थात उष्णतर कटिबंध में नमी का प्रतिशत दो दशमलव छः प्रतिशत, वहीं 50 डिग्री अक्षांश पर नमी का प्रतिशत जीरो दशमलव नौ प्रतिशत तथा 70 डिग्री अक्षांश पर नमी का प्रतिशत जीरो दशमलव दो प्रतिशत ही रह जाता है। धरातल से केवल पाँच किलोमीटर की ऊंचाई तक ही वायुमंडल में समस्त नमी का 90 प्रतिशत सिंचित रहता है। अतः कथन ए भी सही है, चूंकि नमी या फिर वाष्प तथा तापमान में सापेक्ष संबंध है, अर्थात तापमान बढ़ने पर नमी की मात्रा भी बढ़ती है, इसलिए कारण आर कथन ए की सही व्याख्या भी करता है। अब अगला प्रश्न है, ग्रीष्मकाल में आर्द्र उष्मा का अनुभव होता है जब मौसम क्या होगा? तो इसका उत्तर है डी, उमस वाला होता है। वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को आर्द्रता की संज्ञा दी जाती है। जल को वाष्प या फिर गैस में परिवर्तित होने के लिए उष्मा के रूप में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिसे आर्द्र उष्मा भी कहा जाता है। ग्रीष्मकाल में इसकी मात्रा अधिक होती है, जिसके फलस्वरूप मौसम उमस भरा रहता है। आर्द्रता का मापन वायु के प्रति घन फुट आयतन पर ग्रेन या फिर प्रति घन सेंटीमीटर प्रति ग्राम में किया जाता है। अब अगला प्रश्न है, आर्द्रता परिणाम है किसका? तो हवा में नमी की उपस्थिति का। आर्द्रता हवा में नमी की उपस्थिति का परिणाम है। गौरतलब है कि वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को आर्द्रता कहा जाता है। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।